हलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे आप लोग तो चले स्टार्ट करते हैं वेव का जो लास्ट जो कुछ कोशन बच्चे हुए थे इस पार्ट में तो उसको हम पूरा कर लेते हैं प्यारे बच्चों ठीक है कोशन वीडियो पॉच करो और सॉल्व करने की कोशिश करो यह जो कोशन है वो बीट्स पर है तो बीट्स क्या होता स्लाइट्ली डिफरेंस बीट्वेंस बीट्वेंसी डिफरेंस मतलब कितना नाट मोर देन है 10 क्योंकि एक दस से जाधा होगा थो हमें तो सुना वीट्स तो होगा तो सॉंड्वेयंड पर सशेंड वेंन शॉंडेडं़ वीट्स विध च्साउंड विथ अनणैंडल स्यौक् dei हम लोग यार एक source में यहां बना देता हूं और एक source में यहां इसकी frequency F1 है जो हमें पता नहीं है इसकी frequency F2 है जो already question में दिया हुआ है 100 Hz है ठीक है यह क्लिए है अब इन दोनों को अगर एक साथ मैं sound isolate करता हूं तो हमें जो bits मिलता, bits मतलब इन में frequency का जो difference आया है वो actually हमें मिल गया 5 bits बराबर है तो इसका मतलब है हुआ कि अगर यह 100 इसका frequency है और bits 5 मिल गया तो पहले वाली की frequency कितनी आ जाएगी पहले वाले की frequency आ जाएगी F2 plus minus 5 मतलब 100 और plus minus 5 इसका मतलब है हुगा कि जो F1 की जो value आ जाएगी 105 और 95 तो हर्स होगी होगी यह बात confirm हो गया कि जो unknown जो source है उसकी जो frequency है या तो 105 होगी या 95 होगी अब यह हमें पता नहीं इसमें से confirm सही कौन सा है बट यह बात option को देखक अब को पता लगा होगा कि यह कभी सही नहीं हो सकता यह कभी सही नहीं हो सकता क्योंकि जो F1 की frequency जो पूछा जा रहा है actual frequency of source या तो यह है या तो C है अब इसमें से confirm सही कौन सा है उसके लिए कुछ condition में तो second harmonic यह जो होता है इसको हम first harmonic बोलते है first harmonic इसको मैं F1 से denote कर देता हूं second harmonic का मतलब इसका double third harmonic का मतलब इसका three types तो इसका अगर मैं second harmonic of the source जैसा जैसा कर रहा है वैसा वैसा करते चले जाओ तो इसका second harmonic का मतलब है second harmonic निकाल लेते हैं F2 तो इसको double कर दे तो अगर मैं इसको double करता हूं 105 को तो यह आ जाएगा 210 हर्स और मैं इसको double करूंगा तो 190 आ जाएगा यह clear है यह आ गया second harmony जो यह line कर रहाता अब यह जो second harmony frequency है वो किसी दूसरे source के साथ एक तीसरा source आ गया चलो यह तीसरा source आ गया यह third source है इसकी frequency 205 हर् के साथ तीसरे source के साथ जो अपना पहला source था उसकी second harmony को इसके साथ sound generate किया गया तो observer को 5 bits मिल गया यह बराबर तो actual F1 की value कौन सी है तो यह जो condition दिया है उसको मैं satisfy करवा देता हूं यह चलो तो 5 bits मिला 5 bits 205 और 190 को एक साथ sound generate करते हैं कि आपको 5 bits मिलेगा कभी नहीं मिलेगा 205-190 तो 205-190 is equal to 15 bits मिल गया अब क्या 205 को इसके साथ मैं sound generate करूं तो 210-205 तो यह हमें मिल गया 5 bits जो की बात बिल्कुल सही है जैसा question कर रहा है इसका मतलब है हुगा कि जो यह 190 जो second harmonic है उसके साथ sound generate नहीं किया गया होगा इसका मतलब 95 गलत frequency है इसका मतलब 105 सही frequency है इसका मतलब यह option सही है clear है चलो चलो